Hi guys welcome to my channel easy knitting classes. तो देखिए फ्रेंड्स, एक ये फुल स्वेटर लेकर आई हूँ आपके लिए। ये स्वेटर जो है तीन से चार साल के बच्चे को बहुत आराम से आएगा। इवन अगर आपका बच्चा थोड़ा सा दुबला पतला है तो वो उसको फाइव इयर्स तक आराम से आएगा। देखिए, christmas के पर्पज़ से मैंने ये बनाया है। फुल लुक देख लीजिए इसका, बहुत ही सुंदर है। और देखिए यहाँ मैंने इसकी ये डॉक्टर स्लीव्स बनाई हैं। और ये जो डॉक्टर स्लीव्स बनाना है ना, मैंने इसका सेपरेट वीडियो डाल दिया अपने चैनल पे, आप मेरे चैनल पे देखिएगा। और इसका जो नेक बनाया हुआ है, इसके नेक का भी वीडियो मैं डाल चुकी हूँ चैनल पे। और वीडियो में मैंने आगे स्टेप बाय स्टेप बताया है कि इसको किस तरह से बनाना है। देखिए आगे इस तरह से दिखता है ये कुछ, और बैक साइड से भी ऑल ओवर है। देखिए इस तरह से दिखता है, बिल्कुल plain, sorry designer, double colour में बनाया है। और वूल इसमें मैंने normal four ply wool use की है वर्धमान की। और यहाँ जहाँ जहाँ मैंने वाइट कलर लगाया है वहाँ पे मैंने टेन नंबर का नीडल यूज़ किया है और रेड कलर पे मैंने नाइन नंबर का नीडल यूज़ किया है। दस और नौ नंबर की सिलाइयाँ मैंने इसमें यूज़ की हैं। वीडियो में जाने से पहले अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक बार लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर पहले बार आए चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल बटन प्रेस कर दीजिएगा। और गाइज़ मेरा एक चैनल और है क्रोशिया का, अगर आप क्रोशिया के प्रोजेक्ट्स देखना चाहते हैं तो मेरे उस चैनल पर डेफिनेटली विजिट कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए फिर देखते हैं इसको किस तरह से बनाना है। फ्रेंड्स यहाँ पर एक स्वेटर बताने जा रही हूँ, तो सोचा आपके साथ शेयर कर दूँ। देखिए बहुत ही अच्छा सा स्वेटर है, प्यारा सा। देखिए christmas के पर्पज़ से मैंने यहाँ ये बनाया है रेड एंड वाइट कलर में। और वीडियो में मैंने पूरा बताया हुआ है इसको किस तरह से बनाना है। तो देखिए यहाँ पे मैंने ये एक सीधा सीधा बना के कंप्लीट कर लिया है। अब ये जो पैटर्न है, ये पैटर्न मैं मेरे चैनल पर बता चुकी हूँ कि इसको किस तरह से डाला जाता है, ठीक है। अगर आपको ये डिज़ाइन, ये पैटर्न देखना है तो आप मेरे उस वीडियो को देख सकते हैं सेपरेटली। बाकी मैं इसमें भी थोड़ा थोड़ा आपको आइडिया दे दूँगी, ठीक है। तेरह फंदों पे ये डिज़ाइन डलता है। पैटर्न जो है हमारा यहाँ से स्टार्ट होता है और यहाँ ख़त्म होता है तेरह फंदों पे, ठीक है। फिर यहीं से स्टार्ट हो जाएगा और यहाँ ख़त्म होगा तेरह फंदों पे, इस लाइन पे। चार फंदे इधर लिए हैं, चार फंदे इनमें लिए हैं और बीच बीच में ये चार लिए हैं और एक फंदा ये लिया है मैंने यहाँ पे, ठीक है। तो ये देखिए चार पाँच, ये चार फंदे ये, चार फंदे ये, चार ये, बारह और एक ये लाइन सीधी लाइन वाला तेरह, तेरह फंदों का ये डिज़ाइन है। चार सिलाइयों का डिज़ाइन है, बस ज़्यादा बड़ा नहीं है, चार सिलाइयों में कंप्लीट हो जाता है। मैं आपको छोटे सैंपल पे बता दूंगी इसको डिज़ाइन को मैंने किस तरह से डाला है। और इसमें देखिए मैंने पहले हम इसकी मेज़रमेंट की बात कर लेते हैं कि मैंने इसको सीधा सीधा बनाया है, कितना बनाया है। देखिए टोटल जो मैंने अभी यहाँ पे ये करीबन बारह इंच बनाया है, ये देखिए, ठीक है।
हाँ बारह इंच मैंने बनाया है और ये डेढ़ इंच का मैंने ये बॉर्डर बनाया है। तो देखिए, सॉरी बारह नहीं, साढ़े बारह इंच आ रहा है, ठीक है? और डेढ़ इंच का मैंने ये बॉर्डर बनाया है। अब इसमें फंदे की बात कर लेते हैं कि मैंने इसमें फंदे कितने डाले हैं। तो देखिए, मैंने यहाँ पे बॉर्डर पे 82 फंदे डाले हैं, ये देखिए। बयासी फंदे डाल के एक उल्टा एक सीधे का मैंने बॉर्डर बनाया है, ठीक है? वन इंटू वन की रिब बनाई है डेढ़ इंच की। और दस या बारह सिलाइयाँ बनाई हैं मैंने, ज़्यादा नहीं बनाई हैं यहाँ पे, ठीक है? उसके बाद मैंने यहाँ पे ऊपर छः फंदे बढ़ाए, ठीक है? एटी टू का बॉर्डर डाल के छः फंदे मैंने ऊपर बढ़ा लिए, टोटल मैंने यहाँ पे एट्टी एट फंदे कर लिए, ठीक है? तो यहाँ पे मैंने एटी एट फंदे करके अपना पैटर्न डालती हुई मैं गई हूँ सीधा डिज़ाइन, ठीक है? फिर मैंने कोई फंदा नहीं बढ़ाया, एक ही सिलाई में मैंने यहाँ पे छः फंदे बढ़ा दिए रेड कलर से, ठीक है? इसके बाद ये मैंने एक पार्ट बना लिया, सेम ऐसा ही पार्ट मैं एक और रेडी कर लूँगी, ठीक है? ये फ्रंट या बैक जो भी कह लें आप, फ्रंट और बैक दोनों फ़िलहाल यहाँ तक तो सेम बनेगा साढ़े बारह इंच तक। उसके बाद आ, फिर मैं आपको बताऊंगी यहाँ पे क्या करना है कि हमें अब तीन दो एक की कटिंग देनी है, ठीक है? मुड्डे की कटिंग देनी है, तीन दो एक, तीन दो एक मुड्डे की कटिंग देनी है हमें यहाँ पे। तो मुड्डे की कटिंग देने से पहले हम इसके डिज़ाइन को समझ लेते हैं कि इसका डिज़ाइन हमने किस तरह से बनाया है। तो डिज़ाइन जो है मैं आपको सैंपल पे बताऊंगी, तेरह फंदे डाल के, तेरह फंदे का डिज़ाइन है, तो मैं जस्ट आपको सैंपल पे बताऊंगी कि इसको किस तरह से बनाना है, ठीक है। पैटर्न को डालने के लिए हमें यहाँ पे तेरह फंदों के मल्टीपल में फंदे चाहिए होते हैं, ठीक है। ये वाला जो डिज़ाइन है इतना वाला, देखिए यहाँ से स्टार्ट होता है, ये स्टार्टिंग देख लेते हैं, देखिए यहाँ से स्टार्ट जो होता है और ये यहाँ पे ख़त्म होता है, ठीक है, यहाँ पे। तो ये तेरह फंदों में डिज़ाइन डल जाता है। फिर यहाँ से वही रिपीटेशन स्टार्ट होती है और यहाँ पे ख़त्म होता है। तो यानी कि यहाँ पे हमें तेरह के मल्टीपल में गुणे में फंदे चाहिए होते हैं। तो मैंने आपको देखिए बताने के लिए, अब मैं इतना लंबा भी बता सकती हूँ, यहाँ पे जो भी मैंने ये बनाया इतना बता सकती हूँ, लेकिन यहाँ पे आपको ना थोड़ा सा कन्फ्यूज़न हो जाएगा। और रेड कलर का जो ये वूल है तो इस पर थोड़ा सा अच्छे से समझ में नहीं आता है डिज़ाइन, ठीक है। तो जस्ट आपको समझाने के लिए मैंने यहाँ वाइट कलर पे ये फंदे डाले हुए हैं और वाइट कलर पे मैं सिखाऊंगी तो थोड़ा क्या है क्लियरली समझ में आएगा आपको, अच्छे से दिखाई देगा ना, हाईलाइट होगा डिज़ाइन। तो देखिए तेरह फंदों में डिज़ाइन है। सबसे पहले हम क्या करेंगे, एक फंदा तो मैं एज स्टिच का उतार लूँगी, ठीक है। तो उतारने के बाद मैं इसको धागा अपनी तरफ करूँगी और जस्ट चार सिलाइयों का डिज़ाइन है। अब देखिए धागा मेरी तरफ आ जाएगा तो वन टू थ्री, है ना, फोर, मतलब कि चार फंदे में यहाँ पे ये उल्टे बना लूँगी। ओके, अब फिर मैं धागा पीछे ले जाऊँगी। अब मैं यहाँ पे ये जो फंदा है पांचवा, इसको मैं इस तरह से पर्ल वाइज स्लिप कर लूँगी। ठीक है, फिर धागा मैं अपनी तरफ ले आऊँगी, इसे बुनूँगी नहीं, उतार लूँगी। इसके बाद चार फंदे में उल्टे बना लूँगी, एक, दो, देखिए तीन, चार, हो गया। कितने हो गए हमारे पास, नौ फंदे हो गए। अब मैं धागा पीछे लेके जाऊंगी। अब ये जो चार फंदे हैं इसमें मैं ये, ये जो स्टार्ट, ये जो फंदे हैं दो, इसमें ये जो सेकंड वाला फंदा है इसे हम जोड़े में बनाएंगे, मतलब दो ये और दो ये। तो ये सेकंड वाला जो फंदा है इसको मैं सबसे पहले बुन लूंगी इस तरह से। अब मैं इसको गिराऊंगी नहीं, उसके बाद फिर मैं इसको पहले वाले को बुनूंगी सीधा। ठीक है, दोनों को सीधा बुनूंगी। अब मैं इन दोनों फंदों को गिरा दूंगी। ठीक है, अब जैसे हमने ये आगे से बुना था इस तरह से इन दो फंदों को हम पीछे से बुनेंगे, दूसरा वाला जो फंदा है इसको पहले बुनेंगे। देखिए इस तरह से ये आया हमारे पास। अब हम ये दूसरा वाला, पहला वाला फंदा बुन लेंगे, ये देखिए इस तरह से। ठीक है, यहाँ पे ये तेरह फंदों में हमारा डिजाइन कंप्लीट हो गया। अब यहीं से हमारा रिपीट पैटर्न स्टार्ट हो जाएगा। धागा अपनी तरफ लाएंगे, चार फंदे उल्टे, वन टू थ्री फोर। अब धागा पीछे, एक फंदा हम उतार लेंगे, धागा अपनी तरफ, चार फंदे उल्टे, वन टू थ्री, धागा पीछे। अब ये वाला जो फंदा है इसे हम ब्लर हो रहा है, यस, ये जो सेकंड फंदा है इस तरह से इसे हम पहले बुनेंगे। देखिए वन, अब हम इसे बुनेंगे, इन्हें उतार देंगे। अब ये जो दो फंदे हैं इन्हें हम पीछे से पहले बुनेंगे, फिर इसे हम बाद में बुनेंगे। तो देखिए यहाँ ये डिज़ाइन ख़त्म हो जाता है। आप चाहें तो एज स्टिच का एक फंदा एक्स्ट्रा ले सकते हैं, ठीक है, एक आगे का एक पीछे का। सेकंड रो है, सेकंड रो मैं पूरी उल्टी बना के कंप्लीट कर लूँगी। ठीक है, दूसरी सिलाई को मैं उल्टा उल्टा बना लूँगी। अच्छा देखिए, इस पैटर्न को बनाने में मैंने ना दस नंबर की सिलाइयाँ यूज़ की हैं, ठीक है। और वूल जो है मैंने नॉर्मल वूल लिया है, फोर प्लाई वूल है, वर्धमान का वूल है, ठीक है। तो और मैंने यही जो वूल और निडल हैं वो मैं पूरे प्रोजेक्ट में यूज़ किए हैं, ठीक है। तो मैं आपको पहले ही बता देती हूँ, कनेक्टेड रहिएगा। तो ये जो स्वेटर का डिज़ाइन है बहुत ही जल्दी आने वाला है, फुल स्वेटर ट्यूटोरियल जो है पूरा बहुत जल्दी आने वाला है मेरे चैनल पे। उससे पहले सोचा मैंने आपको इसका डिज़ाइन बता देती हूँ थोड़ा सेपरेटली। देखिए इस तरह से पूरी रो को हम उल्टा बना लेंगे, ओके। ये देखिए अब सेकेंड रो हमारी स्टार्ट होगी, वो सॉरी थर्ड रो। तो हम एक फंदा स्लिप करने के बाद, सॉरी फ्रेंड्स, धागा अपनी तरफ लेंगे, चार फंदे उल्टे, वन टू थ्री और ये लीजिएगा फोर, ओके। धागा पीछे ले जाएंगे, ये जो फंदा स्लिप किया था हमने पहले, फिर से स्लिप करेंगे, धागा अपनी तरफ, चार उल्टे, एक दो तीन चार, ठीक है। धागा पीछे। अब देखिए करना क्या है, पहले हमने ये आगे की साइड से बुने थे ये दो फंदे, ये देखिए इस तरह से ये डिज़ाइन खुल गया ना इस तरह से। अब इसको हम क्लोज करेंगे, तो पहले हमने ये आगे से बुना था इस तरह से सेकंड वाला फंदा, अब हम इसको आगे से बुनेंगे, इसको हम पहले पीछे वाला बुनेंगे, सेकंड फंदा पीछे से बुनेंगे और फिर हम फर्स्ट फंदा बुनेंगे, ठीक है। इसको स्लिप कर देंगे। अब इसको हमने पीछे से बुना था तो इसको अब हम आगे से बुनेंगे इस तरह से। ये देखिए सेकंड वाला फंदा पहले बुनेंगे, बस थोड़ा सा इतना ही चेंज करना है इसमें। अब देखिए ये हमारे पास इस तरह से ये बन के आ गया। धागा अपनी तरफ लेंगे, चार फंदे उल्टे, ये देखिए धागा पीछे जाएगा, एक फंदा स्लिप करेंगे, धागा अपनी तरफ, चार फंदे उल्टे, वन टू थ्री फोर, धागा पीछे, फिर से वही करेंगे। ये हमने पहले आगे से बुना था, आगे से ना बुन के अब हम सेकंड वाला जो फंदा है पीछे से बुनेंगे। ये जो केबल टाइप का छोटा सा केबल टाइप का पैटर्न दे दिया है यहाँ पे, ये देखिए, इस वाले फंदे को हम आगे से बुनेंगे। बहुत सिंपल है, इवन begginers भी इसको बहुत आराम से बना सकते हैं। अब ये देखिए यहाँ पे इस तरह से बन के आ गया ये। अब चौथी सिलाई जो फोर्थ रो है, हम पूरी इसको उल्टा बना के कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिए पूरी रो को उल्टा बना लेंगे।
ये देखिए, ये चार सिलाइयों का डिज़ाइन है, ये डिज़ाइन कंप्लीट हो गया। बस यही चार सिलाइयों का रिपीटेशन हमारे पास बार बार रहेगा, ठीक है? इन्हीं को हमें बार बार रिपीट करते जाना है। तो ये देखिए डिज़ाइन हमें इस तरह से ही मिलेगा। देखिए कितना खूबसूरत सा डिज़ाइन लग रहा है, आप देख सकते हैं। ये देखिए इस तरह से आया ये डिज़ाइन। कटिंग कर लेते हैं हम, देखिए। तो अब देखिए मुड्डे की कटिंग के लिए मैं यहाँ पर जो कटिंग दूँगी वो तीन दो एक की कटिंग दूँगी। बच्चे के स्वेटर में ऐसा ही दिया जाता है तो पाँच साल तक के बच्चे के में तीन दो एक की कटिंग ही देते हैं। तो देखिए पहले मैं यहाँ पे तीन फंदे इस तरह से देखिए घटा दूँगी। देखिए इसके ऊपर से एक निकालूँगी, देखिए एक, दो, अब ये देखिए तीन, ठीक है। मैंने ये तीन फंदे यहाँ घटा दिए। अब जैसा मेरा डिज़ाइन है, मैंने जो डिज़ाइन डाला है, डिज़ाइन के अकॉर्डिंग मैं इसको यहाँ से लेके पूरा यहाँ तक बनाऊंगी, ठीक है। यहाँ से लेके पूरा यहाँ तक बनाते हुए आऊँगी, उसके बाद फिर बैक साइड से तीन फंदे घटाऊंगी। तो अब देखिए यहाँ पे तीन फंदे घटाने के बाद मैं पूरा यहाँ तक बनाते हुए आ गई हूँ। अब मैं रॉन्ग साइड आ जाऊँगी और तीन फंदे मैं यहाँ पे घटाऊंगी। देखिए एक, दो, देखिए तीन, ठीक है। वैसे तो मैं इसको घटाने के बाद ही सीधा बना लेती, लेकिन मैंने अपने begginers के लिए सोचा कि शायद begginers को प्रॉब्लम ना हो, इसलिए मैं इसको, मैं आपको पूरा बनाते समझाते हुए बना रही हूँ, ठीक है। अभी देखिए पूरी रो को मैं यहाँ तक उल्टा बना लूँगी, पूरी मैं यहाँ तक बना लूँगी उल्टा उल्टा। ये देखिए अब तीन फंदे मैंने इधर घटा दिए, तीन फंदे मैंने इधर घटा दिए, दोनों तरफ तीन तीन फंदे मैंने घटा दिए। अब मैं यहाँ पे दो फंदे घटाऊंगी, फिर रॉन्ग साइड से दो फंदे घटाऊंगी, फिर एक एक घटाऊंगी, ठीक है। देखिए वन, एंड टू। ठीक है, अब मैं इसे पूरा बुन लूँगी, पूरी रो को कंप्लीट कर लूँगी। जिस हिसाब से मैंने अपना डिज़ाइन डाला है उसी हिसाब से यहाँ तक पूरा बुन के कंप्लीट कर लूँगी। तो देखिए मैं इस रो को कंप्लीट करके यहाँ तक आ गई। तीन फंदे मैंने घटा दिए थे। अब मैं इस साइड से दो फंदे घटाऊंगी, ठीक है। दो फंदे इधर से घटाए, अब दो इधर से घटाऊंगी, उसके बाद फिर मैं एक एक फंदा घटाऊंगी। देखिए एक, दो, ठीक है। अब मैं इस रो को पूरा यहाँ तक उल्टा बना के कंप्लीट कर लूँगी। देखिए इस तरह से पूरा उल्टा उल्टा बना के कंप्लीट कर लूँगी इस पूरी रो को। देखिए मैंने उल्टी रो बना के कंप्लीट कर ली। अब हम देखिए यहाँ पे हम, मैं आपको बता देती हूँ, तीन तीन फंदे हम घटा चुके हैं, ठीक है। तीन इधर से घटाए, तीन इधर से, फिर दो इधर से, दो इधर से। अब हम फ्रंट साइड पे अब हम एक एक फंदा घटाएंगे, एक इधर से, एक इधर से। उसके बाद फिर हम तीन से चार इंच इसको सीधा सीधा बना के कंप्लीट करेंगे। तो पहले मैं ये एक फंदा घटा दूँ, उसके बाद फिर आपको ये देखिए एक फंदा मैंने घटा दिया। अब मैं इस लाइन को पूरा कंप्लीट कर लूँगी। इसको यहाँ तक कंप्लीट कर लेती हूँ पहले मैं। अब ये देखिए मैं लास्ट में आगे बिल्कुल इस फंदे को तो मैं ऐसे ही छोड़ती हूँ लास्ट में। अब देखिए एक फंदा मैं यहाँ से घटा दूंगी, ठीक है। ये देखिए अब इसके बाद मैं पूरी रो को उल्टा बना के कंप्लीट कर लूँगी, ठीक है। यहाँ से लेके यहाँ तक पूरा कंप्लीट कर लूँगी। तो इसको कंप्लीट करने के बाद फिर मैं क्या करूँगी, अब देखिएगा यहाँ पर मैं आपको दिखा देती हूँ इस तरह से। अब देखिए यहाँ पे हमने तीन दो एक तीन दो एक की कटिंग कर दी। अब इसके बाद में तीन से चार इंच के आसपास यहाँ से देखिए ये जो मैंने कटिंग की है यहाँ से एक इंच तो समथिंग ये हो गया, करीबन चार इंच, ठीक है? यानी कि तीन इंच और अभी मैं बनाऊँगी सीधा सीधा बनाती हुई जाऊँगी। अब मेरे पास टोटल जितने भी फंदे हैं, मैं सीधा सीधा इसको बनाती हुई जाऊँगी। सेम ऐसे ही कटिंग मैं अपने बैक पार्ट में भी करूँगी, ठीक है? सेम ऐसा ही बैक पार्ट बना के कंप्लीट करूँगी और उसे भी तीन या चार इंच बना के कटिंग करने के बाद बना के कंप्लीट कर लूँगी। तो मैं पहले ये दोनों पीस बना के कंप्लीट कर लेती हूँ, उसके बाद फिर मैं आपको दिखाती हूँ कि ये आगे करना क्या है इसमें। यहाँ पे इसको ये कंप्लीट कर लिया है बना के। मुड्डे की कटिंग मैंने आपको दिखा दी थी बना के। अब मैं थोड़ा सा आपको थोड़ा सा कैमरा सेट करके दिखा देती हूँ। ये देखिए, मुड्डे की कटिंग मैंने आपको करना दिखा दी थी। यहाँ पे मैंने तीन दो एक की घटाई करी है। उसके बाद फिर मैंने इसको चार इंच के आसपास बना लिया है, ठीक है। अब मैं दिखा देती हूँ। ये देखिए यहाँ से मैं आ, ये देखिए करीबन चार इंच मैंने यहाँ से ये बना लिया। इस साइड से देखते हैं, यहाँ पे ये देखिए चार इंच मैंने बना लिया है। अब इसके बाद मैं यहाँ पे, ठीक है, अब हम इसके आगे हम नेक की कटिंग करेंगे, ठीक है। तो ये तो मैं आपको बैक पार्ट बता रही हूँ, ठीक है, ये जो है बैक पार्ट बता रही हूँ मैं आपको, और सेम ऐसा ही मैं फ्रंट पार्ट पार्ट बना लूँगी, ठीक है। सेम ऐसा ही फ्रंट पार्ट भी बनाना है। और ये फ़र्क सिर्फ इतना है कि यहाँ पे जो फ्रंट पार्ट है ना मुड्डे के बाद, बस इससे एक इंच कम हुआ। यहाँ पे मैंने मुड्डे के बाद चार इंच बनाया है और फ्रंट पार्ट मैं तीन इंच बनाऊंगी। तो यहाँ पे मैंने चार इंच बना लिया, दो इंच में मैं गले की कटिंग कर दूंगी, ठीक है। तो अब वो देखिए ये बैक पार्ट है, मैं गले की कटिंग यहाँ कैसे करूँगी, पहले हम इसको गले की कटिंग में फंदों को डिवाइड कर लेते हैं, ठीक है। तो डिवाइड कैसे करेंगे वो मैं आपको बता देती हूँ। यहाँ पे देखिए मैंने 82 स्टिचेस डाले थे, ठीक है, बयासी फंदे डाले। उसके बाद फिर मैंने यहाँ पे छः फंदे बढ़ा दिए, मेरे पास अठासी फंदे हो गए, 88 स्टिचेस सॉरी स्टिचेस हो गए। उसके बाद मैं यहाँ पे अठासी फंदों के साथ सीधा बनाती हुई आई, है ना। इसके बाद फिर मेरे पास यहाँ पे मैंने तीन दो एक की इधर, तीन दो एक की इधर घटाई कर दी, तो मेरे पास यहाँ पे हो गए बारह फंदे कम, छः इधर से छः इधर से। अब मेरे पास यहाँ बचते हैं छिहत्तर फंदे, सेवेंटी सिक्स स्टिचेस, ठीक है। तो ये मेरे पास छिहत्तर फंदे हैं। अब इनको हमें तीन पार्ट में डिवाइड करना है। कुछ फंदे तो मुझे यहाँ पे गले में बंद करने हैं और कुछ यहाँ शोल्डर के लिए, शोल्डर के लिए छोड़ने हैं। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगी, गले में जो मैं बंद करूँगी वो मैं यहाँ पे बीच में बीस फंदे पे बंद करूँगी, ठीक है।
देखिए मैं आपको बता देती हूँ, मेरे पास टोटल मैंने 82 फंदे डाले, ठीक है। एक मिनट, ये देखिए 82 फंदे बॉर्डर पे लिए मैंने और सिक्स फंदे मैंने इसमें प्लस कर दिए, बॉर्डर के बाद बढ़ा दिए। मेरे पास यहाँ हो गए 88 फंदे। फंदे को मैं एफ लिख रही हूँ, ठीक है। इसके बाद मैंने 12 फंदे यहाँ से घटा दिए, ये छः फंदे इस तरफ और छः फंदे मुड्डे पे इस तरफ, ठीक है। तो 12 फंदे मेरे पास सिक्स और मेरे पास बचे सेवेंटी सिक्स फंदे टोटल यहाँ पर। ये जो सलाई पे मेरे पास फंदे हैं वो छिहत्तर फंदे हैं। अब इसमें से हम डिवाइड करेंगे, मैं बीस फंदे तो बंद कर दूंगी, सॉरी पिन पे ले लूंगी उसके गले के। तो अब मेरे पास बचे छप्पन। और छप्पन को मैं दो पार्ट में डिवाइड कर दूंगी, आधे इधर आधे इधर शोल्डर पे, ठीक है। फिफ्टी सिक्स को दो पार्ट में डिवाइड करेंगे तो हमारे पास आ जाएंगे अट्ठाईस अट्ठाईस फंदे, ठीक है। अब अट्ठाईस फंदे आएंगे हमारे पास, तो अट्ठाईस फंदे मैं इस तरफ लूंगी, अट्ठाईस फंदे मैं इस तरफ लूंगी शोल्डर पे। अब वो देखिए किस तरह से करूंगी। सबसे पहले मैं यहाँ से अट्ठाईस फंदे यहाँ से बुनती हुई आऊंगी यहाँ तक डिजाइन के अकॉर्डिंग। बैक पार्ट बता रही हूँ मैं आपको। ये देखिए ट्वेंटी एट फंदे मैंने ये बुन लिए इस तरफ से, ठीक है। मैं काउंट कर लेती हूँ, दो चार छः आठ दस बारह, सॉरी दो चार छः आठ दस बारह चौदह सोलह अठारह बीस बाईस चौबीस छब्बीस और एक अट्ठाईस। अब देखिए अट्ठाईस फंदे मैंने यहाँ पे ले लिए। अब बाकी के जो बीस फंदे हैं वो मैं इस पे देखिए एक पिन होल्डर है इस पर उतार लूंगी, बंद कर, मतलब इसमें बंद कर लूंगी। देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस, ठीक है। इधर भी अट्ठाईस फंदे होने चाहिए। दो, चार, छः, आठ, दस, बारह, चौदह, सोलह, अठारह, बीस, बाईस, चौबीस, छब्बीस, अट्ठाईस, ठीक है। ये मैंने इस पर ले लिए। अब मैं इसको बंद कर दूंगी। ये देखिए नेक के फंदे मैंने यहाँ पे ये बंद कर दिए। अब यहाँ से देखिए, अब हम ये वाला पार्ट जो है ये वाला हम बाद में बनाएंगे, ये शोल्डर हम बाद में बनाएंगे। ये हमने गले के यहाँ ले लिए। अब मैं यहाँ से ये वाला पार्ट पहले बनाऊंगी, ठीक है। तो अब देखिए यहीं से हम बैक हो जाएंगे, इस तरफ, इस तरफ आ जाएंगे। तो देखिए क्या करना है, अब यहाँ पे ये जो मैं ऐसे बना रही हूँ तो इसको तो ऐसे ही बनाती हुई आऊंगी, ठीक है। यहाँ तक पूरी रो को मैं उल्टा उल्टा बनाती हुई आऊंगी यहाँ तक। ये देखिए, ठीक है, ये पूरी रो मैंने यहाँ से उल्टी बना ली। अब मैं फ्रंट साइड पे आ जाऊंगी। अब देखिए फ्रंट साइड पे मैं क्या करूंगी, यहाँ से हमारा गला है तो इस साइड से हमें कटिंग देनी होगी, तो यहाँ से लेके यहाँ तक पूरा बनाती हुई आऊंगी मैं, डिजाइन जैसी भी है उसके अकॉर्डिंग। ये देखिए मैं यहाँ तक बनाती हुई आई हूँ। अब मैं यहाँ पे क्या करूँगी, ये देखिएगा, ये तो मैंने स्लिप कर लिया। अब ये लास्ट के जो दो फंदे हैं इन्हें मैं बुनूंगी नहीं, ऐसा ही रखूंगी, ठीक है। इन फंदों को मैं ऐसा ही रखूंगी, बुनूंगी नहीं। ये देखिए ऐसे इस तरह से इसी सिलाई पर रखूंगी और यहीं से मैं हो जाऊंगी बैक, ठीक है। ये दो फंदे मैं नहीं बुनूंगी और उसके बाद इस पूरी रो को मैं उल्टा उल्टा बना के कंप्लीट कर लूंगी। देखिए इस तरह से, ये देखिए अब मैं फ्रंट साइड से आ जाऊंगी फिर से। अब यहाँ से लेके यहाँ तक मैं बनाती हुई आऊंगी डिजाइन के अकॉर्डिंग, बस लास्ट के दो फंदे मैं छोड़ दूंगी।
ये देखिए, अब देखिए ये दो फंदे वो हैं जो मैंने पहली वाली, पहली सिलाई में छोड़े थे। अब दो फंदे मैं और छोड़ दूँगी, ठीक है। अब मैं फिर से बैक हो जाऊँगी। सॉरी गाइस, अब देखिए फिर से मैं इस रो को पूरा उल्टा बना लूँगी। अच्छा, ये मैं तब तक करूँगी जब तक कि मेरे पास लास्ट के तीन चार फंदे ना रह जाएं यहाँ पे, ठीक है। ये देखिए अब फ्रंट साइड से आ जाएंगे फिर। तो ये देखिए मैं अब फ्रंट साइड से आ गई हूँ, ठीक है। फिर से वही करूँगी मैं, पूरी रो को यहाँ से लेके यहाँ तक अपने डिज़ाइन के अकॉर्डिंग बनाऊंगी, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे दो फंदे मैंने पहली रो पे छोड़े, फिर दो छोड़ दिए, नहीं बुने, फिर से अब मैं ये दो फंदे छोड़ दूंगी, ठीक है। और मैं यहीं से बैक हो जाऊंगी और इस पूरी रो को उल्टा उल्टा बना लूंगी। ये देखिए इस तरह से मैंने ये रॉन्ग साइड से बना लिया। अब मैं यहाँ पे थोड़ा सा मेज़र कर लूँगी इसको कि मैंने ये कितना किया है, क्योंकि मुझे टोटल जो है छः इंच चाहिए, तो उसी हिसाब से मैं फंदे कम या ज़्यादा करूँगी। तो देखिए मेरे पास ये पाँच इंच हो गया। अब मुझे जस्ट एक इंच और बनाना है, ठीक है। देखिए किस तरह से यहाँ से लेके यहाँ तक आऊँगी मैं फिर से। ये देखिए अब दो पहले मतलब छः हम छोड़ चुके हैं, दो इस बार फिर से छोड़ेंगे तो हमारे पास यहाँ आठ रह जाएंगे। अब मैं बैक साइड से आ जाऊंगी, पूरी रो को उल्टा बना के कंप्लीट कर लूँगी। ये देखिए फिर से मैं यहाँ तक आऊँगी, तो यही मैं आ, करीबन एक या दो बार और रिपीट करूँगी, ठीक है। तो चार बार मैं ऐसा रिपीट कर चुकी हूँ, अभी दो बार मैं और रिपीट करूँगी, फिर आपको दिखाऊंगी।
ये देखिए, दो, चार, छः, आठ, अब की बार हम ये और छोड़ेंगे फिर से तो दस हो जाएँगे। फिर से हम घूम जाएँगे और इस पूरी रो को उल्टा बना लेंगे, ठीक है? ऐसा ही हम एक बार और करेंगे। तो पहले मैं इतना कर लेती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ। ये देखिए, इसी तरह से करते करते मैंने दो, चार, छः, आठ, दस, बारह, चौदह, सोलह, अठारह, ये इतने फंदे कर लिए। अब मैं यहाँ पे आऊँगी, ठीक है? लास्ट में छः या चार फंदे रह जाएँगे, तब तक मैं ये करूँगी। देखिए, दो, ये देखिए काउंट कर लेंगे। दो, चार, छः, आठ, दस, बारह, चौदह, सोलह सोलह, अठारह और ये बीस, ठीक है? अब मैं ये वाले दो भी नहीं बुनूँगी। दो, चार, छः, आठ, दस, सॉरी हाँ और ये बीस, ठीक है? ये दो भी नहीं बुनूँगी, यहाँ से फिर से मैं रिटर्न होके इस रो को मैं फिर से उल्टा बना लूँगी। तो इसी तरह से करते हुए जाएँगे हम लोग, ठीक है? एक, दो, ये देखिए, ठीक है? अब फिर से फ्रंट साइड आ जाएँगे तो देखिए अब ये हमारा इस तरह से बन के आ रहा है शेप जो है। ये देखिए आप देख सकते हैं, ये देखिए इस तरह से। तो अभी मैं इसको थोड़ा सा मेज़र करके बता देती हूँ यहाँ से कितना हो गया ये। ये देखिए छः इंच से थोड़ा सा ज़्यादा ही हो गया है। तो अभी हम शायद एक बार और करेंगे इसको, देखते हैं। दो दो की कटिंग, दो, तीन, चार, और पहले हम काउंट कर लेंगे यहाँ पे दो, चार, छः, आठ, दस, बारह, चौदह, सोलह, अठारह, बीस, ये छोड़ेंगे बस, ये दो और बुनेंगे हम, ठीक है। अभी मैं इनको सीधा ही बुन लेती हूँ इस तरह से, ठीक है। तो हमारे पास बाईस फंदे छूट गए। अब हम फिर से बैक हो जाएँगे।
अब यहाँ दो, चार, छः, मेरे पास छः फंदे हैं, ठीक है? तो मैं छः फंदों को इसी तरह से सीधा बुन लूँगी। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ। ये चीज़ आई है, ठीक है? जैसा हमने यहाँ पे किया, दो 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 छोड़ते हुए गए, सेम ऐसा ही हम यहाँ भी कर लेंगे, ठीक है? ये गले के फंदे बीस हमने ये यहाँ पे छोड़े हुए हैं, इसी तरह से सेम हम यहाँ भी इस तरफ़ से दो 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 छोड़ते हुए जाएँगे तो इस तरह से ही हमारे पास यहाँ ये शेप आ जाएगा। तो पहले मैं इस तरफ़ का भी कंप्लीट कर लेती हूँ, उसके बाद फिर आगे आपको दिखाती हूँ। ये अब मैं यहाँ पे फ्रंट पार्ट पे हूँ, ठीक है? ये मेरा फ्रंट पार्ट है। जैसा बैक पार्ट बनाया था सेम वैसा ही फ्रंट पार्ट भी बनाया है। यहाँ पे देख सकते हैं आप, और थोड़ा मैं आपको दिखा देती हूँ। देखिए इस तरह से सेम रखा है, इसकी जो लेंथ वगैरह है बिल्कुल सेम है, लेकिन फ़र्क ये है कि मैंने यहाँ पे जो मुड्डे पे, मुड्डे के बाद जो मैंने कटिंग की है उसमें मैंने चार इंच बनाया है, यहाँ मैंने ये तीन इंच बनाया है, ठीक है। तो इसके बाद मैं अब यहाँ पे गले की कटिंग करूँगी। गले की कटिंग करने के बाद मैं तीन इंच और बनाऊँगी, यानी कि जो मेरा बैक पार्ट बना है सेम वैसा ही फ्रंट पार्ट बनाऊँगी, बस थोड़ा सा फ़र्क है। अब देखिए करना क्या है कि इसमें मैंने ना पिछली बार जो लास्ट टाइम जो मैंने गले में बीस फंदे छोड़े थे, अब मैं बीस की जगह बाईस फंदे छोड़ूँगी, ठीक है। बाईस फंदे गले के छोड़ूँगी मैं, पिन होल्डर में ले लूँगी मैं इसे बाद में। और सत्ताईस फंदे, यहाँ मेरे पास अट्ठाईस अट्ठाईस फंदे रह गए थे, तो एक फंदा इधर से कम हो, इधर बढ़े, दो फंदे इधर बढ़ गए तो एक एक फंदा इधर से कम हो जाएगा, यानी कि सत्ताईस फंदे इस शोल्डर पे, सत्ताईस फंदे इस शोल्डर पे, ठीक है, और बीच में बाईस फंदे। तो अब देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक मैं बुनती हुई आऊँगी। तो यहाँ पे देखिए मैंने ये दो चार छः आठ दस बारह चौदह सोलह अट्ठारह बीस बाईस चौबीस छब्बीस और एक सत्ताईस फंदे बुन लिए, ठीक है। मैं थोड़ा आपको क्लोज से दिखा देती हूँ। यस, तो देखिए मैंने यहाँ पे ट्वेंटी सेवन फंदे ये बुन लिए। अब मैं ये बाकी ये तो मैं काम बाद में करूँगी, ये फंदे जो है बंद करना जो गले के बाद में मैं उस पर ले लूँगी निडल पे। फिलहाल हम ये वाला शोल्डर बनाएंगे। अब हम यहीं से बैक हो जाएंगे, ठीक है। ये देखिएगा, अब बैक होके ये रो मैं पूरी ऐसे ही उल्टी बना लूँगी यहाँ से। देखिए पूरी सिलाई को मैं इसी तरह से उल्टा बना लूँगी, देखिए इस तरह से। अब फ्रंट साइड से आ जाएंगे, ये देखिए। अब मैं यहाँ तक सत्ताईस फंदे तक बुन लूँगी।
अब देखिए इसको बुनते हुए मैं यहाँ से लेके यहाँ तक आ गई और लास्ट में जो हमने तीन फंदे छोड़े थे उन्हें हम सॉरी अभी तीन फंदे नहीं छोड़े हैं, लेकिन इस रो पे हम तीन फंदों को हम नहीं बुनेंगे। बैक पार्ट में हम दो फंदे नहीं बुन रहे थे, इसमें हम तीन फंदे नहीं बुनेंगे, ठीक है। अब हम यहीं से घूम जाएंगे पीछे। अब हम इस पूरी रो को उल्टा बना लेंगे, ठीक है। इस पूरी सिलाई को हम उल्टा उल्टा बना के कंप्लीट करेंगे। फिर से हम फ्रंट साइड पे आ जाएंगे, सॉरी गाइज। अब यहाँ से लेके यहाँ तक कंप्लीट करके कर लेंगे पहले हम। और ये जो तीन फंदे हैं वो हम बस दो ही बार करेंगे, ठीक है। ये देखिए तीन फंदे मैंने यहाँ पे पहले छोड़े थे, तीन फंदे मैंने फिर से छोड़े, यहाँ तक बनाते हुए आई हूँ। अब मैं फिर से यहीं से घूम जाऊंगी, ये देखिए। और इसके बाद इस पूरी रो को मैं उल्टा उल्टा बना के कंप्लीट कर लूँगी इस तरह से। ये देखिए अब फ्रंट साइड से मैं फिर से, अब देखिए फ्रंट साइड से मैं फिर से यहाँ तक आ जाऊंगी। अब इसे हम थोड़ा थोड़ा नापते जाएंगे, इसे हम नापेंगे कि ये हमने कितना बना लिया है। चार इंच है, तो अभी हमें दो इंच और बनाना है, ठीक है। साढ़े पाँच या छः इंच ही रखूँगी मैं। तो इसके बाद फिर वही करेंगे। अब हम यहाँ पे दो दो फंदे कर, करेंगे यहाँ से, ठीक है, ये दो दो फंदे। तो इसी तरह से अब तो ये देखिए यहाँ से लेके फिर से मैं यहाँ तक आऊँगी। अब मेरे पास यहाँ पे छः फंदे रह गए हैं, देखिए एक दो तीन। तो अब ये देखिए चार फंदे मैंने यहाँ पे ले लिए। अब ये दो फंदे मैं फिर से छोड़ दूंगी और यहाँ से बैक साइड से फिर से मैं इस रो को उल्टा बना लूंगी, ठीक है।
तो हमें बस यहाँ पे चार फंदे ही छोड़ने हैं, ठीक है? ये देखिए। अब इस तरह से यहाँ पे लास्ट में चार फंदे रह जाएँ, इस तरह से हमें ये बनाना है। तो देखिए, ये इस तरह से बना के कंप्लीट करना है हमें। इसी तरह से मैं दूसरा शोल्डर भी बना लूँगी, जैसे मैंने ये बनाया, दो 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 फंदे घटाते हुए यहाँ पे छोड़ते हुए आऊँगी। तो पहले मैं इसे कंप्लीट करती हूँ, फिर मैं आगे दिखाती हूँ आगे क्या करना है। आने के बाद एग्जैक्टली सेम सेम इस साइड से भी करना है, ठीक है? गले के बाईस फंदे निकाल के सेम जैसे ये बनना है, वैसे ही इसे, इस पार्ट को भी मैं बना के कंप्लीट कर लूँगी। तो आप देखेंगे यहाँ पे ये मैंने फ्रंट पार्ट कंप्लीट कर लिया है बना के। देखिए इस तरह से ये आया है यहाँ पे, ये देखिए तिरछा, ठीक है? और थोड़ा सा इस तरह से दिखाती हूँ, ये देखिए ये देखिए इस तरह से ये तिरछा तिरछा आया है। ये देखिए तो ये हमारा नेक बन के आया है। अब यहाँ पे देखिए शोल्डर मैंने कंप्लीट कर लिया और इधर वाला भी मैंने कंप्लीट कर लिया। अब लास्ट में मैंने यहाँ पे चार फंदे छोड़े हैं, ठीक है? तो अब यहाँ पे हम बैक हो जाएँगे, यहाँ पे हमारे पास धागा है और इन चार फंदों को हम बंद कर देंगे, ठीक है? देखेंगे किस तरह से चार फंदे हम बंद करेंगे। देखिए एक, दो, तीन, ये हो गया चार। इसको हम यहाँ इस सिलाई पे ले लेंगे। तो ये चार फंदे हमने यहाँ पे बंद कर दिए। अब देखिए, अब हम यहाँ पे गले के फंदे भरेंगे, ठीक है? यहाँ पे गले के फंदे उठाएँगे। तो गले के फंदे उठाने के लिए मैं यहाँ पे देखिए व्हाइट कलर का यूज करूँगी और दस नंबर की जो है मैं निडल यूज करूँगी, ठीक है? तो देखिए किस तरह से उठाएँगे। देखिए फ्रंट साइड से हम फ्रंट साइड से फंदे उठाएँगे और इस तरह से इसमें हम ये वाइट कलर से फंदा सीधा बुन लेंगे, ठीक है? इसके बाद देखिए क्या करेंगे कि ये जो आपने गैप दिख रहा है, अगर हम यहाँ पे इसको एक फंदे बुनने के बाद इस फंदे को बुनेंगे हम, तो फिर यहाँ पे जो है ये एक मिनट, हाँ जी ये देखिए, अब देखिए ये जो गैप दिख रहा है यहाँ पे अगर हम इसके इस फंदे के बाद इसको बुनेंगे तो यहाँ गैप आ जाएगा, ठीक है, जो एक होल सा जाली छिक जाएगी। तो इसलिए हम यहाँ से ये एक फंदा उठाते हुए इस तरह से उठा के एक फंदा इस तरह से उठाएंगे, ये देखिए, ठीक है। हर गैप के बीच में एक एक फंदा उठाते जाएंगे, ये देखिए, ये तो हम इसको बनाएंगे, ठीक है। फिर यहाँ पे इसको जहाँ गैप नहीं है वहाँ नहीं उठाएंगे, देखिए यहाँ गैप नहीं है, देखिए यहाँ भी गैप नहीं है, ठीक है। ये देखिए, अब ये देखिए ये गैप दिख रहा है, इस तरह से आप इसको उठा लेंगे, ये देखिए, फिर इसको बना लेंगे, ठीक है, फिर इसको बना लेंगे। अब देखिए फिर से एक गैप दिख रहा है, हर दो फंदे के बाद गैप है यहाँ पे, ये देखिए। फिर ये दो फंदे बना लेंगे, देखिए यहाँ कोई गैप नहीं है, इस तरह से देखिए। फिर ये देखिए गैप है। और यहाँ पे मैं christmas के पर्पज़ से बना रही हूँ इसे, तो इसमें ये वाला कलर यूज कर रही हूँ, वाइट वाला। अगर आप इसमें, अ, सेम कलर से बनाना चाहें तो इसे पूरे को ऑल ओवर सेम कलर से भी बना सकते हैं, अ, रेड वाइट जो भी कलर आप यूज करना चाहें उसे यूज़ कर सकते हैं। देखिए इस तरह से हम फंदे उठाएंगे, ठीक है। ध्यान रहे फंदा इस तरह से उठाना है कि जाली नहीं बननी चाहिए। ये देखिए यहाँ पे गैप है, अब ये देखिए ये देखिए, ठीक है। अब हम ये जो गले के फंदे हैं इनको भी हम यहाँ पे सिलाई पे ले लेंगे।
अब ये देखिए निडल वाले फंदे, जो पिन वाले फंदे थे मैंने सलाई पे ले लिए। अब यहाँ पे इन फंदों को भी मैं इसी में बन, बना लूँगी, ठीक है। ये देखिए गैप है थोड़ा सा, हम यहाँ पे ये एक फंदा उठाएँगे, ये नहीं उठाएँगे लेकिन ये उठाएँगे यहाँ से। पिन वाले जो हमारे गले के बीस फंदे थे ना, ये वो वाले फंदे हैं, ठीक है। इसको हम निडल पे ले लेंगे इस तरह से। ये देखिए अब ये जो इस साइड वाले शोल्डर वाले फंदे हैं और इस साइड वाले भी हम इसी जगह, इसी गले में, सॉरी इसी सलाई पे ले लेंगे सभी फंदों को। देखिए इस तरह से एक फंदा हम यहाँ पे उठाएँगे, ये गैप वाला, इस तरह से। फिर जहाँ गैप नहीं है उनको हम ऐसे ही ले लेंगे। फिर देखिए ये गैप आ गया यहाँ पे, यहाँ पे हम एक फंदा उठा लेंगे ये वाला। देखिए फिर ये तीन फंदे हम ऐसे ही बनाएँगे क्योंकि यहाँ पे गैप नहीं है इसलिए। अब देखिए यहाँ पे, यहाँ पे भी गैप नहीं है। अब देखिए यहाँ पे गैप है ये, तो इस फंदे को हम इस तरह से ले लेंगे।
जहाँ गैप नहीं होगा वहाँ फंदे नहीं उठाएँगे और जहाँ गैप दिखाई देगा वहाँ फंदे हम उठाएँगे, ठीक है? एक एक फंदा। अब देखिए यहाँ कोई गैप नहीं है। जब आप बनाएँगे तो आपको ये बहुत आराम से दिख जाएगा बहुत अच्छे से कि कहाँ गैप है कहाँ नहीं। ये देखिए। ये देखिए इस तरह से ये हमने एक सिलाई पे दस नंबर की सिलाई पे ये सभी फंदों को हमने ले लिया, ठीक है। अब देखिए रॉन्ग साइड से आएँगे। अब करना क्या है, दस नंबर की सिलाइयाँ यूज करेंगे और जस्ट एक उल्टा एक सीधा का हम बॉर्डर बनाएँगे। देखिए एक उल्टा एक सीधा, एक उल्टा एक सीधा, एक उल्टा एक सीधा। इसी तरह से हम एक उल्टा एक सीधे का पूरी लाइन बना लेंगे, ठीक है। ये देखिए ये वाली सिलाई हमने कंप्लीट कर ली। अब इधर से भी जो जैसा दिख रहा है वैसा ही बनाते हुए जाएँगे, यानी कि एक उल्टा और एक सीधा, ठीक है। देखिए ये सीधा दिख रहा है हमें, इसे सीधा बनाएँगे, धागा अपनी तरफ लाके इसे उल्टा बनाएँगे, धागा पीछे जाएगा, इसे सीधा बनाएँगे, धागा अपनी तरफ आएगा, इसे उल्टा बनाएँगे। ये देखिए इस तरह से करीबन मैं आठ से दस लाइन बॉर्डर की बना लूंगी, ठीक है। उसके बाद फिर मैं आपको दिखाऊंगी कि ये फ्रंट गला कैसा दिख रहा है बनने के बाद, आगे का प्रोसीजर जो भी होगा वो मैं दिखाऊंगी, ठीक है। तो ये फ्रंट पार्ट है, देखिए इस तरह से आठ से दस सिलाइयाँ मैं इसकी बना लूंगी और उससे पहले मैं आपको इसका बैक पार्ट भी बता देती हूँ, ठीक है। तो ये देखिए ये तो हुआ फ्रंट पार्ट। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे ये बैक पार्ट भी बना के कंप्लीट कर लिया है इस तरह से देखिए।
ये इस तरह से तिरछा आया है। जैसा फ्रंट पार्ट है वैसा ही बैक पार्ट आया है, सेम बनेगा। बस थोड़ा सा इसको नापते जाएं कि यहाँ पे जो है इसको इस तरह से ओवरलैपिंग करेंगे, ठीक है। वो तो मैं आपको बनने के बाद बताऊंगी। अब इसकी भी हम इसी तरह से फंदे भरेंगे जिस तरह से हमने फ्रंट पार्ट के भरे हैं, ठीक है। अब फ़र्क सिर्फ इतना है फ्रंट और बैक में। फ्रंट पार्ट में हमने यहाँ पे चार फंदे बंद कर दिए थे, ठीक है, इस साइड से चार और इस साइड से चार, है ना। तो चार फंदे तो हमने छोड़े तो यहाँ भी हैं, चार फंदे नहीं बनाए हैं लास्ट में, और लेकिन अब हम यहीं से बुनना स्टार्ट करेंगे, बंद नहीं करेंगे, ठीक है। तो अब देखिए किस तरह से यहाँ भी मैं वाइट कलर ही यूज़ कर रही हूँ। देखिए इस तरह से चार फंदे तो हम इसी तरह से डायरेक्ट बना लेंगे ये, और जहाँ हमें गैप दिखेगा वहाँ पर हम फंदा उठाएंगे एक एक। अभी देखिए हमें कोई गैप दिख नहीं रहा है यहाँ पे। देखिए नज़दीक से दिखा देती हूँ, इस तरह से देखिए। अब ये देखिए गैप है तो यहाँ पे हम एक फंदा उठाएंगे, सीधा बनाएंगे, ठीक है। फिर हम एक फंदा बनाएंगे इस तरह से। फिर देखिए यहाँ हमें कोई गैप नहीं दिख रहा, इस तरह से बना लेंगे, ठीक है। अब मैं और नज़दीक से आपको दिखाती हूँ थोड़ा। ये देखिए, अब ये देखिए यहाँ पे हमें गैप दिख रहा है, तो हम यहाँ पे एक ये फंदा उठा लेंगे और ये दो फंदे सादा बुन लेंगे, ठीक है, सिंपल। फिर ये गैप दिख रहा है, फिर से हम ये फंदा उठा लेंगे यहाँ पे, इस तरह से बना लेंगे, फिर ये दो फंदे बना लेंगे, ठीक है। ये देखिए फिर से ये गैप आ गया, ये देखिए फंदा हमें इस तरह से उठाना है कि यहाँ पे जाली ना बने, ठीक है। देखिए फिर से गैप, ये देखिए, ये दोनों फंदे हमने इस तरह से बना लिए। एक, एक साइड के सारे फंदे ले लिए हमने। अब ये जो हमने पिन होल्डर में फंदे लिए हैं, ये जो बीस नेक के जो बीस फंदे हैं तो वो भी हम इसी तरह से ले लेंगे, इसी में ले लेंगे, ठीक है। तो मैं वो भी ले, ले लेती हूँ इसको। पहले तो मैं एक सेपरेट सिलाई पे ले लेती हूँ। तो अभी देखिए पिन वाले फंदे जो है मैंने सिलाई में ले लिए हैं। अब ये बीस फंदे मैं यहाँ पे बुन लूँगी। और देखिए यहाँ पे एक गैप दिख रहा है मुझे, तो मैं इसको फिल करने के लिए एक फंदा उठा लूँगी यहाँ से, इस तरह से। एक गैप मुझे और दिख रहा है यहाँ पे, ये देखिए एक फंदा मैं यहाँ से ये वाला, अब देखिए अब गैप नहीं दिख रहा है, है ना। अब इन फंदों को मैं पूरे इसी सिलाई पे ले लेती हूँ, बीस फंदों को, जो गले के जो हमने पिन होल्डर में डाले थे ना फंदे, वो वाले फंदे हैं ये। ये देखिए, ठीक है। अब ये गले के जो फंदे थे वो भी हमने यहाँ पे ले लिए, देखिए इस तरह से। अब ये दूसरे शोल्डर के जो फंदे थे ये वो वाले फंदे हैं, ठीक है। अब इनको भी हम इसी सिलाई पे ले लेंगे एक साथ। तो इसको गैप को फिल करेंगे हम पहले तो। ये देखिए यहाँ से मैं एक ये फंदा उठाऊंगी और उससे पहले एक यहाँ से उठाऊंगी गैप के लिए, गैप को फिल करने के लिए। ये नहीं, ये वाला उठाऊंगी मैं, ये देखिए, ठीक है। अब ये फंदों को हम ऐसे ही बुन लेंगे, देखिए इस तरह से, ठीक है। ये देखिए गैप वाला फंदा है, इसको हम यहाँ पे उठा लेंगे इस तरह से। अब इन दो फंदों को फिर देखिए ये गैप है यहाँ पे, यस, ये अब ये देखिए लास्ट में हम सभी फंदों को इसी तरह से बुन लेंगे बिना उठाए। ये देखिए तो इस तरह से हमने सभी फंदों को सिलाई पे ले लिया, ठीक है। अब हम यहाँ पे देखिए रॉन्ग साइड से आ जाएंगे और एक उल्टा एक सीधे का, जैसे हमने फर्स्ट पार्ट में बनाया है वैसे ही हम बॉर्डर बना लेंगे, ठीक है। ये देखिए इसको उल्टा बनाएंगे, इसको सीधा बनाएंगे, जैसे मैंने फर्स्ट में बताया था आपको, अ, फ्रंट पार्ट में, वैसे ही सेम बनाना है। अ, इससे करीबन आठ से दस सिलाइयाँ मैं बनाऊंगी, ठीक है। ये देखिए इस तरह से दोनों साइड से एक उल्टा एक सीधा, एक उल्टा एक सीधे का, इस तरह से मैं बॉर्डर बना लूंगी। दस नंबर की निडल मैं यूज कर रही हूँ यहाँ पे। ये देखिए, तो पहले मैं इसको कंप्लीट करती हूँ, फिर आपको इन, इन दोनों पार्ट को कंप्लीट करती हूँ बॉर्डर बना के, गले की पट्टी बना के। इसके बाद फिर मैं आपको दिखाती हूँ कि आगे का प्रोसीजर क्या होगा। और उससे फ्रेंड्स यहाँ पे ये नेक बना के मैंने कर लिया है कंप्लीट। अब मैं यहाँ पे इसको, ये देखिए फ्रंट पार्ट और बैक पार्ट, ये तो है फ्रंट पार्ट, ठीक है। ये थोड़ा सा छोटा है उससे बैक पार्ट से, क्योंकि बैक पार्ट थोड़ा सा इस तरह से ओवरलैपिंग करता हुआ आएगा, तो ये थोड़ा सा लंबा रखा है मैंने। और हमेशा यहाँ पे ये देख लीजिए, ये देखिए मैं आपको दिखाती हूँ, ये शोल्डर से यहाँ से मिक्स मिलाना है इसको आपस में। ये देखिए इसको मैंने यहाँ पे आपस में मिलाया। अब मैं थोड़ा सा और दिखाती हूँ आपको अच्छे से। यस, ये देखिए शोल्डर पे मैंने यहाँ पे एक से मिला लिया ये दोनों पार्ट। ये देखिए इस तरह से, ठीक है। ये फ्रंट पार्ट है, ये बैक पार्ट है। अब इसको हम, मैंने यहाँ पे बस जस्ट आठ सिलाइयाँ बनाई हैं, ये एक उल्टे एक सीधे की। उसके बाद देखिए सिंपल सिंपली ये बंद कर दिया है। आप देखिए इसको नज़दीक से, देखिए सिंपली तरीके से, ठीक है। कुछ भी नहीं, बहुत ही सिंपल तरीके से बंद किया है मैंने ये। अब हम इसको जस्ट इस तरह से देखिए, ये बैक पार्ट है, इसके ऊपर से इस तरह से आएगा, इस तरह से ओवरलैप करते हुए सिलेंगे। ये देखिए यहाँ पे बस मैं इसको टक कर देती हूँ हल्का सा। ये देखिए इस तरह से ये आएगा नेक इसका। तो इसके साथ ही यहाँ पे हम बाजू भी इसकी अटैच करेंगे। देखिए इस तरह से, देखिए इस तरह से ये पहले तो हम इसको ये सिल लेंगे आपस में, ये जो पार्ट है इसको यहाँ से यहाँ तक ये सिल लेंगे इस तरह से, ठीक है। और उसके साथ हम इसको बाजू इस तरह से अटैच कर देंगे। ये देखिए, ठीक है। तो पहले मैं आपको ये सिल के बताती हूँ इसका नेक, उसके बाद फिर मैं बाजू अटैच करके दिखाती हूँ आपको। तो इसको थोड़ा सा मैं नज़दीक से लेके आती हूँ। ये देखिए, ये हम इस तरह से देखिए बहुत अच्छे से मिलाएंगे किनारी और बिल्कुल भी खींचेंगे नहीं, स्ट्रेच नहीं करेंगे। ये देखिए यहाँ पर ये हमने मिलाया और ये देखिए इस तरह से ये लेके हमने ये देखिए अब हम यही वाला धागा डाल लेंगे इसमें। पहले तो मैं इसको थोड़ा सा पिन अप कर देती हूँ जिससे कि ये हिले ना अपनी जगह से। ये देखिए अब ये निडल में मैं धागा ले लूँगी। ठीक है, तो इसको ये करने के बाद इसको हम खोल लेंगे। अब खोलने के बाद ये देखिए यहाँ पर ये जो धागा आया है हमारे पास, इस तरह से कच्चा सिल देंगे इसको हम पहले तो इसी तरह से नॉर्मली, जिससे कि ये अपनी जगह से ना हिले। यहाँ पे ये देखिए ये हमने आपस में अटैच कर दिया ये, ये पार्ट, ठीक है।
सेम जैसा हमने यहाँ पे ये किया है, अब इसके साथ देखिए ये हमने यहाँ पर अटैच कर दिया। मैं आपको खोल के और बताती हूँ। ये देखिए, अब यहीं से हम बाजू अटैच कर देंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे ये गला बनके तैयार हो जाता है। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया, देखिए इसका सेंटर पार्ट निकालेंगे बाजू का और इसके सेंटर पार्ट पे हम इस तरह से रखेंगे। देखिए इस तरह से सिलते हुए इस तरह से किनारे पे लाएंगे, फिर यहाँ से ये सिलेंगे इस तरह से और इस तरह से लाएंगे, ठीक है। हम इसको इस तरह से सीधा कर देंगे। तो मैं आपको बता देती हूँ, आप सिल लीजिएगा अपने तरीके तरीके से। तो इसको इस तरह से सिलेंगे। तो पहले मैं एक स्लीव यहाँ पे मैंने एक तरफ से ये देखिए सिल के कंप्लीट कर लिया है एक साइड का, वो मैं आपको सीधा करके दिखा देती हूँ कि ये कैसा आया है। बहुत खूबसूरत लग रहा है ये देखिए। ये देखिए पूरा मैंने यहाँ से लेके ये पूरा देखिए यहाँ पर इस तरह से आप देख सकते हैं। ये देखिए ये मैंने स्टिच कर लिया है पूरा। ये देखिए स्लीव्स भी स्टिच कर दिए मैंने ये। ये देखिए डॉक्टर स्लीव कितनी प्यारी आई है बनके, यहाँ पे ये देख सकते हैं आप। अब देखिए जैसा मैंने इस तरफ से सिला है सेम इसी तरफ से सिलना है। अब मैं इसका आपको नेक और दिखा देती हूँ सही, सही से। ये देखिए मैंने यहाँ पे इस तरह से ये धागे तो मैं फिनिशिंग करने के बाद बाद में दिखाऊंगी आपको कि इसको फिनिशिंग किया है जो भी। आप यहाँ पे एक टिच बटन या फिर कोई भी फैंसी बटन वगैरह कुछ भी आप लगा सकते हैं। ये देखिए यहाँ पे मुझे ऐसा लग रहा है थोड़ी सी ना फ्लैश ज़्यादा पड़ रही है यहाँ पे। ये देखिए इस तरह से बहुत बहुत खूबसूरत लगता है ये। एक मिनट में दिखाती हूँ आपको। ये देखिए, ठीक है। अब जैसा हमने ये इस तरफ से सिला है सेम सेम टू सेम हमें इस तरफ से भी देखिए सिल के। और ये जो सेकंड बाजू है स्लीव्स, यहाँ पे हमें इस तरह से लगा के पहले तो हम बाजू लगाएंगे, दिखाती हूँ। इस तरह से देखिए खोल लेंगे स्वेटर को पहले तो। ये देखिए क्योंकि यहाँ हम ये सिल चुके हैं, टाँका लगा चुके हैं। बाजू है ये हमारी, बाजू का देखिए इस तरह से हम सेंटर पार्ट निकालेंगे।
ये देखिए हमने ये सेंटर पार्ट निकाल लिया। जस्ट ऐसे होल्ड कर दूँगी मैं, ठीक है। होल्ड करके अब ये जो शोल्डर है इसका मैं सेंटर पार्ट निकालूँगी, यहाँ से यहाँ तक। मैंने इसका भी सेंटर पार्ट निकाल लिया, यहाँ पे मैंने फिंगर लगाई हुई है। ये देखिए इसका सेंटर पार्ट है। जस्ट बाजू को मैं इस सेंटर पार्ट पे, अब देखिए दोनों सीधे पार्ट अंदर की तरफ है और उल्टे अंदर की तरफ है, ठीक है। यहाँ मैंने फिक्स कर दिया। अब इस तरह से सिलेंगे, देखिए सिलना आप कैसे भी इस तरह से, फिर यहाँ से यहाँ तक बेटर होगा कि आप बीच से सिलना स्टार्ट करें तो ज़्यादा फिनिशिंग आती है इसमें, ठीक है। अब मान लीजिए इस तरह से सिलिया, इसको सीधा कर लेंगे, सॉरी उल्टा ही रहने देंगे, इस तरह से सीधा करके फिर ये इस तरह से हम यहाँ से स्लीव्स पे बाजू लगाते वो सिलाई लगाते हुए पूरी साइड से सिलाई लगा लेंगे। तो पहले मैं इतना कंप्लीट करके दिखाती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ कैसा लग रहा है। तो अभी देखिए यहाँ पे ये मैं आपको दिखा देती हूँ थोड़ा सा बड़ा करके, मैंने पूरा स्टिच कर लिया है, सीधा करके दिखाती हूँ। ये देखिए ये फिनिशिंग वर्क हम कर देंगे बाद में एक साथ। ये देखिए यहाँ से ये इस तरह से देखिए स्लीव्स लग गई हैं बड़ी फिनिशिंग के साथ। देखिए बहुत ही खूबसूरत सी स्लीव्स लग रही हैं। अब इसका नेक देख लेते हैं। देखिए ये यहाँ से ओपन टाइप से है ये, है ना, तो पहनाने में बच्चों को जो पहनाने में ना थोड़ा सा इजी रहेगा, आसान रहेगा। आप यहाँ पे एक बटन टक कर लें इस तरह से। देखिए इस तरह से ये हमारा नेक बन के रेडी हो गया है। बहुत ही प्यारा सा, बहुत ही खूबसूरत सा नेक बना है। देखिए अब आप देख सकते हैं। देखिए बैक साइड से ये इस तरह से है, फ्रंट साइड से इस तरह से। तो गाइज इस तरह से हमारा ये फाइनली स्वेटर बन के कंप्लीट हो गया। इसका भी मैं आपको फुल लुक और दिखा देती हूँ। ये देखिए कितना प्यारा लग रहा है इसका फुल लुक। वीडियो पसंद आया हो, बताने का तरीका समझ में आया हो तो मेरे इस वीडियो को लाइक करें। चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल बटन हिट कर दें जिससे कि मेरे आने वाले वीडियो आपको समय से मिलते रहें और सबसे पहले मिल जाए। इसी तरह से और भी अच्छे अच्छे वीडियोस देने के लिए चैनल के साथ बने रहें। और एक चैनल और है मेरा क्रोशिया का, क्रोचेट का। अगर आप क्रोशेट चलाना सीखना चाहते हैं या क्रोशिया के प्रोजेक्ट देखना चाहते हैं तो आप मेरे उस चैनल पर डेफिनेटली जा सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। चैनल का नाम है क्रोचेट एडिक्शन, ठीक है। तो फिर शेयर कीजिएगा सभी के साथ इस वीडियो को। तो चलिए फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you.
देखिए यहाँ पे मेरा ये स्वेटर बनके तैयार हो गया है बच्चे का। अभी आप इसका एक ये फुल लुक देख लीजिए, मैं आपको दिखा देती हूँ। देखिए इस तरह से बहुत ही प्यारा बना है, बहुत अच्छा बना है। docter sleeves बनाए हैं मैंने इसमें और इसका वीडियो मेरे चैनल पे जा चुका है, अगर आपने अब तक नहीं देखा है तो देख लीजिए। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल बटन प्रेस कर दीजिएगा जिससे कि मेरे आने वाले वीडियो आपको समय से सबसे पहले मिल जाए। और चैनल के साथ बने रहिएगा और मेरे दूसरे चैनल को भी आप देखिएगा, एक बार विजिट कीजिएगा क्रोचेट का, अगर आप क्रोचेट चलाना सीखना चाहते हैं तो शेयर कीजिएगा सभी के साथ। तो चलिए फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.